कोची मेट्रो में काम कर रहे ट्रांसजेंडर समुदाय के लोगों को सस्ते आवास और परिवहन की सुविदा उपलप्त कराई जाएगी भाड़े का माकान मिलने में उन्हें आ रही परिशानी के चलते कोची मेट्रो रेल लिमिटेड ने ये फैसला लिया है हाली में शुरू हुए कोची मेट्रो में 23 ट्रांसजेंडर लोगों की नियुक्ती का दुनिया भर में लोगों ने स्वागत किया था और इसे एक मील का पत्थर बताया था केरल के वित्तमंत्री टी-म थॉमस सिजाक ने यहां तक कहा की कोची मेट्रो में ट्रांसजेंडर समुदाय की भागिदारी केरल की आधुनिक्ता का प्रतीक है और मेट्रो में उनकी मौजूद्गी से समाज को एक संदेश मिलेगा लेकिन इस पूरे मसले को लेकर कई तरह की दिक्कतें सामने आने लगी कुछ ट्रांसजेंडर लोग जो अपनी लैंगिक पहचान को छिपा कर रह रहे थे उन्हें अपना घर छोड़ना पड़ा ट्रांसजेंडर समुदाय के लोगों को कोई किराय पर घर देने के लिए तयार नहीं था जिसकी बज़े से 9 ट्रांसजेंडर लोगों ने अपनी नौकरियों से स्तीफा दे दिया था कोची मेट्रो की शुरुआत के सिर्फ दो हफते बाद ही उन्होंने ये कदम उठाया मेट्रो अधिकारियों ने उन्हें अपने फैसले पर विचार करने के लिए कहा है और उन्हें 5 जुलाई तक का वक्त दिया है अगर फिर भी वे अपना स्तीफा वापस नहीं लेते तो उनकी जगा ट्रांसजेंडर समुदाय के दूसरे लोगों को भरती किया जाएगा इस पूरे मामले से ये साफ जाहिर होता है कि ऐसी कोई भी सरकारी पहल तब तक सफल नहीं हो सकती जब तक समाच खुले मन से उन्हें सुविकार नहीं करता ब्यूरो रिपोर्ट गो निस